आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे एक और नई वीडियो में। तो आज हम बात कर लेते हैं NRC 150 और 1402, दो सोयाबीन की किस्में हैं, इनके बारे में थोड़ा सा डिटेल से बात कर लेते हैं। और दोनों को ही अपन ने फ्लड पे लगा कर रखा है। इस साल जो बेड है उन पर नहीं लगाया है। और अभी की अगर बात करें तो अभी इसमें न तो ड्रिप से सिंचाई हो रही है। अभी क्या है कि बारिश का एक पानी आ गया था, उसके बाद जो सिंचाई चल रही है ये स्प्रिंकलर से चल रही है। स्प्रिंकलर अगर अगर आपके पास नहीं है तो आप फ्लड से चला सकते हैं। फ्लड का काम भी काफ़ी बढ़िया है, क्योंकि फ्लड में जो अपन ने पानी देकर देखा है या फिर उसके साथ कुछ सिंचाई करने की बात करें तो प्रैक्टिकली किया ज़रूर है, देखा भी है, लेकिन फ्लड का काम भी काफ़ी बढ़िया है। तो जिनके पास स्प्रिंकलर नहीं है, ड्रिप की व्यवस्था नहीं है, वो फ्लड से भी पानी दे सकते हैं, चला सकते हैं, उसमें भी आपको काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन देखने को मिल सकता है। अभी देखें अगर NRC 150 की कंडीशन, अगर सोइंग की तारीख की अगर बात करें तो 4 जनवरी को अपन ने सोइंग की थी, तब अपना सीड पूरा सूखे में पड़ा था। जब 5 जनवरी को पानी आया उसके बाद फिर सीड का जर्मिनेशन हुआ। तो अब जो भी नेक्स्ट वीडियो आप देखोगे तो उसमें जो जर्मिनेशन की तारीख है हम आपको 5 जनवरी ही बताएंगे। इसके साथ में अभी देखिए इसकी कंडीशन को सीडेड भी, जो सीडेड है थोड़ा सा टाइट लग रहा है, लेकिन इसका कारण ये है कि हमारे साथ क्या हुआ था कि इस बार हम यहाँ से ये जो आपको स्पेस दिख रहा है ये 28 इंच का, इस साइड से मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए 28 इंच का ये जो गैप दिख रहा है आपको यहाँ पर, ये बीच में ये गैप हम बेसिकली देना नहीं चाह रहे थे, लेकिन फिर भी क्या हुआ कि कुछ शेड्यूल की मिस्टेक की वजह से ये जो गैप है ये पूरे प्लाट में आ चुका है। खैर इसमें कोई समस्या भी नहीं है, दवाई जो डालेंगे अपन उसमें भी काफ़ी बेहतर रहेगा। उसके साथ में जो अपन ड्रिप डालेंगे, क्योंकि फ्लावरिंग स्टेज से पहले इसमें ड्रिप डलेगी, जब तक फ्लावरिंग स्टेज की नहीं आ रही है तब तक फ्लड से ही पानी चलेगा, स्प्रिंकलर से ही पानी चलेगा। अब अगर स्प्रिंकलर के बारे में बात करें कि स्प्रिंकलर क्यों लगा है अपन ने, तो इसका मेन कारण ये है कि कुछ जो सीड है जो कि थोड़ा सा डीप में चला गया है या फिर थोड़ा सीड उसका कमज़ोर है, तो उसको निकलने में थोड़ी सी इस प्रकार की समस्याएं आ रही हैं। कुछ कुछ जो लाइनें हैं इनमें, जैसे कि इसमें थोड़ा सा सीड रेट कम है। अब ये वाली जो रो है इसमें अगर आप देखोगे तो इसमें थोड़ा सा सीड रेट कम है। खैर ये मैकेनिकल जो सीड ड्रिल थी उसकी वजह से इसमें प्रॉब्लम है, इसमें डीप में डल गया है सीड, ये देखिए, तो इसको निकलने में थोड़ी सी समस्याएं आ रही है। तो ये जो सीड निकलेगा इसके लिए अपन इसमें स्प्रिंकलर चला रहे हैं। तो स्प्रिंकलर चलाने के बाद ये जो सीड है पूरा बाहर निकल जाएगा। अभी अगर स्प्रिंकलर की बात करें तो सिर्फ हम 2 घंटे चला रहे हैं और 2 घंटे जैसे चला देंगे, उसके बाद फिर इसको चेंज कर देंगे। तो चेंज करने के बाद इसमें साइड लगा के स्प्रिंकलर जो है इसमें चलाया जाएगा। अब ये देखिए कुछ इस प्रकार की कंडीशन है NRC 150 की। और 1402 तो कुछ जगह में लगा हुआ है, ज़्यादा लगा हुआ नहीं है, यहाँ तक है।
यहाँ तक, यहाँ से अगर आप इधर देखोगे तो ये 1402 लगा हुआ है। तो इसकी पर डे आपको अपडेट देते रहेंगे। और यहाँ से जो NRC 150 लगा हुआ है इसमें अभी स्प्रिंकलर चल रहे हैं। तो बेसिकली क्या है कि इसमें जब तक फ्लावरिंग स्टेज नहीं आएगी तब तक उतना ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। जैसे ही फ्लावरिंग स्टेज आ जाएगी उसके बाद फिर इसमें कुछ जो डिस्टेंस है, जो जगह है, ये देखने को मिलेगा थोड़ा बहुत डिफरेंस। चलिए आज थोड़ा सा इतना ही, बाकी दो तीन दिन से वीडियो नहीं आ रहे थे, उसका कुछ पर्सनल रीज़न था, उसके बारे में भी हम आपको अगले वीडियो में ज़रूर बताएंगे।